ओम शांति। आठ मई। आज बहुत ही गुह्य Baba के Mahavakya हैं। तुम्हें कर्मातीत होना है और बाप से, भगवान से स्वर्ग की बादशाही पानी है तो मेहनत करनी पड़ेगी। कर्मातीत तभी हो सकेंगे जब तुम कर्मेंद्रिय जीत बनेंगे। तो बहुत बड़ी प्राप्ति हम सबको है। भगवान आया है स्वर्ग की राजाई देने। ये भारत हेवन था, हेवन फिर से स्थापित हो रहा है। उसमें हमें संपूर्ण पवित्र बनना है और संपूर्ण पवित्र बनने में कर्मेंद्रिय जीत बनना बहुत बड़ी स्थिति है। इस संसार में भी कई धर्मों में कर्मेंद्रियों को जीतने का एक लक्ष्य दिया जाता है, लेकिन लोगों को ये नहीं पता इन कर्मेंद्रियों को जीतें कैसे। Baba शुरू ही कर रहे थे, आत्माभिमानी होकर बैठो। देहभान में आने के कारण ही कर्मेंद्रियां चंचल होती हैं। जितना जितना तुम सोल कॉन्शियस होते जाओगे, कर्मेंद्रियां वश होती जाएंगी, प्योरिटी बढ़ती जाएगी। और फिर दूसरा है Rajyoga. Rajyoga से तुम्हारे विकर्म विनाश होते जाएंगे और जब संपूर्ण विकर्म विनाश हो जाते हैं सारे के सारे, उस स्थिति को कहा जाता है कर्मातीत अवस्था। विकर्माजीत, कर्मातीत। तो ये सर्वोच्च स्थिति है Spirituality की। हमें इस स्थिति को प्राप्त करना है। Baba कह रहे हैं कि नंबरवार अंत तक तुम कर्मातीत बन जाओगे। जो बहुत अच्छे पुरुषार्थी वो पहले बनेंगे, जो ढीले ढाले वो धीरे धीरे बाद में बनेंगे। Baba ने कहा कि ये लड़ाई भी लगेगी, महाभारत और ये लड़ाई भारत के लिए बहुत ही कल्याणकारी है। इस लड़ाई के बाद ही भारत में स्वर्ग के गेट खुलते हैं, यहाँ सुख शांति का साम्राज्य स्थापित हो जाता है। तो देखो, एक और ये लड़ाई और विनाश जो अब भी चल रहा है, भयानक दिखाई देता है, लेकिन इसके बाद स्वर्णिम काल, ये खेल खत्म होगा, नया खेल प्रारंभ होगा। तो Baba विशेष ध्यान दिला रहे हैं आज, तुम्हें अपना चार्ट लिखना है कि हमें कोई कर्मेंद्रिय धोखा तो नहीं देती। कर्मेंद्रियों पर बहुत ध्यान देना है। और Baba विस्तार कर रहे हैं कि आंखें सबसे ज्यादा धोखा देती हैं, फिर जीभ धोखा देती है, चोरी कर लेते हैं, कुछ खाने की इच्छा हुई उठा के खा लेते हैं, ये भी यक की चोरी है, इससे भी कर्म बन जाता है, ये भी गलत आदत है। Baba कहते हैं तुम बच्चे बहुत रॉयल हो, बहुत त्यागी हो, तुम्हें बिना पूछे कुछ भी उठाकर खाना नहीं चाहिए। पर आज मुख्य ध्यान दिला रहे हैं, आंखें धोखा देती हैं। भिन्न भिन्न उदाहरण दिए, Baba तो बिल्कुल स्पष्ट समझाते हैं। किसी को भी देखने से, किसी का श्रृंगार देखने से, कोई बहुत अच्छा गीत गाती है उसको सुनने से दृष्टि क्रिमिनल हो जाती है, तो फिर उनकी ओर आकर्षण होता है। इसलिए सन्यासी लोग तो आंख बंद करके बैठ जाते हैं। कई भक्तों के लिए गायन है, सूरदास के लिए भी गायन है, आंखें ही बंद कर ली, निकाल दी। लेकिन हमें तो आंखें निकालनी नहीं है, हमें तो Baba से दिव्य दृष्टि मिली है। Baba कहते हैं तुम्हें तीसरा नेत्र मिला है, तुम्हें दिव्य दृष्टि मिली है। अब इन आंखों से क्या देखना है और क्या नहीं देखना है, इस पर सारा खेल आधारित है। तो हम सभी चेक करें, बहुत ध्यान दें, अपना चार्ट लिखें कि कर्मेंद्रियां हमें धोखा तो नहीं देती। और इस बात का विशेष ध्यान दें, इस बात को समझ लें कि सोल कॉन्शियस होने पर ही कर्मेंद्रियां स्वतः ही शीतल हो जाएंगी। और Baba ये भी कहते हैं जैसे जैसे कर्मेंद्रियां शीतल होती जाएंगी तुम रजों से सतों की ओर बढ़ोगे और फिर सतों से सतो प्रधान। सतों की आखिरी स्थिति में कर्मेंद्रियां पूरी तरह शीतल हो जाएंगी। तो हमें आंखों पर बहुत ध्यान देना है। हम आंखों से क्या देखते हैं, हमारी आंखें क्रिमिनल तो नहीं होती, क्योंकि कुदृष्टि यदि होगी तो संकल्प बहुत उल्टे सुलटे चलेंगे, खुशी नष्ट हो जाएगी, शांति नष्ट हो जाएगी, जैसा आजकल बहुत हो रहा है संसार में। इस क्रिमिनल आई ने संसार को जैसे तबाह किया हुआ है, संबंधों में विष घोल दिया है, कड़वाहट से भर दिया है संसार को। लोग समझ नहीं रहे कि इसको प्यार नहीं कहते। प्यार तो बहुत पवित्र चीज है, ये तो देह का प्यार है, तो विषय विकारों से प्यार है। तो Baba अपने बच्चों को संपूर्ण पवित्र बनाना चाहते हैं। बहुत ध्यान देंगे, संपूर्ण पवित्र बनने वाले ही विश्व की बादशाही को प्राप्त कर सकेंगे। तो हम सोल कॉन्शियस बने, आंखों की बातों को भी चेक करें, कानों को भी चेक करें। मुख से हम बुरा तो नहीं बोलते, जीभ हमारी इधर उधर खाने के लिए ललचाती तो नहीं है, हमने अपने संकल्पों पे कंट्रोल किया है।
तो सोल कॉन्शियसनेस पर बहुत ध्यान देंगे और कर्मेंद्रिय जीत बनते चलेंगे। इंपॉर्टेंट बात है, रोज अपनी चेकिंग करें, जहां गलती हो रही है उसको चेंज करें, क्योंकि हमें ज्ञान का तीसरा संपूर्ण नेत्र मिला है, संपूर्ण ज्ञान मिला है, हमें पता है क्या करने से हमारी क्रिमिनल लाइफ समाप्त हो जाएगी। तो बहुत अच्छे अनुभव होंगे, हमें सच्चा सुख मिलने लगेगा और जैसे जैसे कर्मेंद्रियां शीतल होंगी हमारा योग और अच्छा होगा और योग पावरफुल होने से हमारे विकर्म विनाश होते जाएंगे। वरदान है देहभान के त्याग द्वारा सर्वश्रेष्ठ भाग्य प्राप्त करने वाले सिद्धि स्वरूप बनो। देखिए बहुत सुंदर ये विधाता के द्वारा बताई गई विधि है। इस विधि से ही सिद्धि प्राप्त होती है कि सोल कॉन्शियस हो जाओ, देहभान का त्याग कर दो तो तुम्हारा भाग्य श्रेष्ठ बन जाएगा। इससे ही Shiv Baba से सर्व संबंधों की अनुभूति होगी और सर्व शक्तियों का आभास होगा, अनुभव होगा। मुझे सर्व शक्तियां मिल रही हैं। बहुत अच्छी एक लाइन बोल दी Baba ने, तुमने पूर्व काल में देहधारियों से प्यार करके राजपाट ताज तिलक छोड़ दिए थे, अब भगवान के प्यार में क्या तुम देहभान का त्याग नहीं कर सकते? Slogan है, क्रोध का त्याग करना है तो स्वार्थ को निस्वार्थ भाव में बदलो और इच्छाओं के भी रूप को भी परिवर्तित करो। तो आज हम सारा दिन मैं आत्मा हूं और आत्मा के सात तो गुणों का चिंतन करते हुए स्वीकार करेंगे, मैं ये हूं, मैं परम पवित्र हूं, बनना नहीं है, परम पवित्र हूं, मैं शांत स्वरूप हूं, ये मेरी क्वालिटी है, ये मेरी नेचर है, मैं बहुत शक्तिशाली हूं। तो सभी गुणों को स्वीकार करके धारण करेंगे और सोल कॉन्शियसनेस का अभ्यास हर घंटे में कम से कम एक मिनट अवश्य करेंगे। ओम शांति।